वैसे दोस्तो आपने एकावत तो सुनी होगी देर आए दोरस्ता है। मुछ ऐसा ही हुआ है Realme के साथ। क्योंकि Realme के जो स्मार्पोन थे वो कभी भी फ्लेक्सिव लिवल के नहीं आते थे। हाली मैं Realme ने अपना एक स्मार्पोन लॉंच किया जिसका नाम है Realme X2 Pro यह चाइना में लॉंच हो गया है मैं आपको बता तो इस स्मार्टफोन में आपको चार कैमरे देखने को मिल रहा है Qualcomm Snapdragon 855 प्लस प्लसर के साथ आ रहा है बहुती कमाल की चीज़ा दीगे हैं 50W का इसमें फास शाजर भी देखने को मिल जाता है सारी बाते हम आपको इस वीडियो में बताने वारे है Realme XT Pro के बारे में और मैं आपको बता हूँ है चाइना में कितने प्राइस में लॉंच हुआ है और आपको ये इंडिया में कब देखने को मिलेगा तो फटा फट से मैं आपको Realme XT Pro की सारी जानकारी दे देता हूँ नमस्कार दोस्तों मैं सिवं चोहान एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे बास तो टेक चल बे जब फट सबसे पहले मैं बात करना चाहूँ यहां पे Realme XT Pro के डिजान को लेकर गे तो जैसा कि आप देख पा रहा है इसका जो कलर ब्लू और वाइट दिया गया ब्लू कलर में आप देख पा रहे हैं कि तरपल कैमरे बीच में इस बार दिये गया है कैमरे के पास जैसा कि आप मेरी सिंट पर देख पा रहे होंगे साती साथ में आपको इसकी डिस्प्ले के बारे बताओं तो इसमें आपको 6.5 इंच की नौच डिस्प्ले देखने को मिल जाती है ये डिस्प्ले आपको सूपर एमूलर डिस्प्ले देखने को मिल दिया है और कमाल की बात है 19Hz रिफ्रेश डिस्प्ले मिलती है जो कि आपको पता है OnePlus के पहले Flexible लबल के स्मार्ट फोन आते थे उसमें आपको 19Hz बारे रिफ्रेश डिस्प्ले मिलती थी वही डिस्प्ले आपको इस smart फोन में देखने को मिल रही है साथी साथ मैं आपको बता दो इस smart फोन में आपको इन display fingerprane sensor देखने को मिल जाता है और Corning Gorilla Glass 5 को production भी आपको डिस्प्ले में देखने को मिल जाती है तो display इतनी ज़्यादा कमाल के देगे है कि आप जैसा के देखी पा रहे होंगा अच्छे तरीकों से back भी दिखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो display और design को लेकर के realme xt pro को मैं तो एक बड़ा सा thumbs up देना चाहूँआ अगर आप देना चाहते है तो जल्दी से इस वीडियो को अभी से बड़ा सा thumbs up दे दीजिए और दोस्तों मैं आपको बदा तो यह आपको तीन वेरियंट में देखने को मिलेगा 6GB, 64GB, 8GB, 128GB और 12GB, 256GB स्टोरिस के साथ आएगा च्या फ्रेंट्स तीनों वेरियंट आपको इसमें अविलिवल देखने को मिलेंगे आप जो चाहें वो प्रेफर कर सकते हैं और दोस्तों मैं बात करूँ यहां पे इसके प्रोस्टर के बारे में तो इसमें आपको Qualcomm का Snapdragon 855 Plus प्रोस्टर देखने को मिलना जो कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ और इस ताइम पर यह Snapdragon की तरफ से latest processor है तो multitasking के लिए काफी ज़ादा कमाल का processor रहने बाला है वैसे यह जो processor है आपको काफी ज़ादा फ्लेक्स अलों के smartphone में आता था लेकिन आप इसे smartphone में देखने को मिलना है वैसे Redmi आया था Redmi K20 उसमें आपको यह प्रोसर देखने को मिलना है और Redmi और आपको Realme पता है अच्छे तरीके से दोने एक दूसरे के cutter है इसलिए उन्होंने इसमें Qualcomm का Snapdragon 855 Plus दिया है वैसे दोस्तों आपको इस चीज़ बता दो, अगर आप इस चैनल पे पहली बार को वीडियो देख रहे है चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं है, सब्सक्राइब करके बेल वाले आपको प्रेस कर लो और हाँ, और पे क्लिक कर रहा है, ताकि मेरे सब वीडियो की नटिफिसन आपको 100% बिल जाए, जैसे वीडियो को अप्लोड करते है चले दोस्तों, अब बात करते हैं, हम लोग यहां पे इसकी बैटरी के बारे में, तो इसमें आपको 4000 mH की बैटरी देखने को मिल जाती है टाइप सी पोर्ट देखने को मिल जाएगा, 3.5 FM का ओडियो जैक भी देखने को मिल जाएगा कमाल की बात यह है, इस स्मार्ट फोन में आपको 50W का सुपर फ्लेश चार्जर देखने को मिल जाएगा कमपनी का दाबा है, यह 35 मिनिट में आपकी 4000 mH की बैटरी को फुल करके देगा तो मदलब कितनी जादा टेक्नोर्जी आँगे पहुश के 50W का चार्जर देखने को मिल जाएगा 35 में आपका फोन फुल चार्ज हो जाएगा, काफी जादा अच्छी बात है जब भी भी आएगा तब पता चलेगा कितना जादा फास तरीके से चार्ज करता है और दोस्तों अब डालेंगे हम यहाँ पे इसके कैमरे को उपर नजर जो कि इसका बहुत बड़ा एडवांटेज है जेफरेंस इसमें आपको बेक में चार कैमरे देखने को मिल जाते है 64 मेका पिक्सल का इसमें आपको प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है और आपको पता है जैसा कि Samsung का GW1 sensor जो की यूज़ हुआ है काफी ज़्यादा कमाल का sensor है तो 64 मेका पिक्सल से आपकी काफी ज़्यादा अच्छे फोटो आने वाले है साथी साथ दोस्तों मैं बात करना चाहूँ इसके फ्रेंट केमरे को लेकर के तो इसमें आपको 16 मेका पिक्सल का फ्रेंट केमरा देखने को मिल जाता है जो कि Sony का IMX471 sensor के साथ आता है और मैं आपको बता तो कि इसके फ्रेंट केमरे से आप वाइट एंगल के फोटो भी क्लिक कर पाएंगे तो दोस्तों केमरे बैक और फ्रेंट दोनों में अच्छे दिए गया है बैक में तो कुछ जादा ही अच्छे दिए गया है वैसे आपका क्या खहना है कैमरी को लेकर के मुझे ज़रू से कमेंट सेक्षन में बताई दीए चले दोस्तो अब मैं आपको बताता हूँ इसकी प्राइज इसकी प्राइज रखी गई है 6GB, 64GB जो की इसकी बेस वेरेंट की कीमत है 27,200 रुपे रखी गई है चीन में बात करूँ यहां पर 8GB, 128GB जो कीमत रखी गई है वो 29,200 रुपे रखी गई है उसका लास्ट वेरेंट हाई वेरेंट आपको देखने को मिलता है 12GB, 256GB जो प्राइज रखी गई है वो 33,200 रुपे रखी गई है तो दोस्तो मैं आपको जो इसकी सहरेस करना चाहँआँगा गए आप इसको लेना चाहते हैं तो 6GB, 64GB वेरेंट आप ले सकते हैं और दोस्तो हाँ लेने से पहले में आपको यह तो बताए दू का आप इस स्मार्टफोन को कब ले पाएंगे यह स्मार्टफोन आप ले पाएंगे डिसमबर के महीने में जी हाँ फ्रेंट्स जैसा कि मादप सेट ने पहले ही बोला था कि आपको रियलमी का एक फोन आपको डिसमबर के महीने में देखने को ले आपको वह स्मार्टफोन यही है वैसे दोस्तों यह फोन काफी जएदा तंगडा इसमार्टफोन है अगर आप वीड़ करना चाते है तो रियलमी एकस टूपर के लिए वीड़ कर सकते है क्योंकि काफी जादा अच्छ अच्छी चीज़ है इसे स्मार्टफॉन में आपको देखने को मिल जाते हो प्राइस भी ठीक रखी गई है 27,000 रुपे रखी गई है चलो दोस्तो आज के इस वीडियो के लिए बसना है करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और साथजा दोस्तो अगर आपने भी तक इस वीडियो को लाइक ने गया तो लाइक कर दोना और अगर आप चैनल पर भी तक बने हुआ है सब्सक्राइब नहीं गया तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जो उसे प्रेस करना मैं मनों का नए अंटरसिंग वीडियो के साथ अब तक लिए हुआ